हेलो मैं हो चाले कुमार और इस वीडियों में बताने वाले हैं सांस से रिलेटर कोश्चा पहला है गर्मी में बिंगय का प्रेशरही पर आलने से आराम का बोध होता है या आराम मिलता है क्यों दूसरा है अधिक बुखार में रोगी के ललाट पर लिगा युदी कोलन की पठ ही रखते हैं क्यों और तिसरा है गर्मी के दिनों में दर्वाजे युद्धियों पर भींगा खस-खस की पटियों का पर्योंग किया जाता है क्यों आए स्टाट करते हैं पहला कोशन कि गर्मी में भींगय कप्रेशरही पर डालने से आराम मिलता है क्योंकि कप्रे में उप तारा ग्राहन की जाती है अता सरीर से उस्मा निकलने के कारण हमें अराम होता है इसको बोलने के लिए इस तरह सी बोलता है कि जाब क्या था कि सरीर पर भीगे कापरे डालते हैं तो सरीर से क्या था कि उस्मा निकलती है जब वास्पी कारण होगा तो उस्मा निकलती है और उ एके रहता है युष्टी को रंधी को नंती है यह उस्वाय संफ संथिपकायी और संथिवह भ्सक्रोपॉ सभीxico कते हैं लैदा टॉश्टी को लगते है है यह क्योंकि पर्टी में उपवस्थथित दुरौव का वस्फिकरंव लगता और इस वास्पी करन के लिए आवस्यक्त गुप्त उस्मा की मतरा रोगी के लालाट से ग्रहन की जाती है लालाट से उस्मा निकालने के कारण रोगी को आराम मिलता तथा बुखार क्वाम होने लगता है नेश्ट गर्मी के दिनों में दर्वाजे और खिर्क्यों पर भीक का Earth ख़स्थी पटियों का परचयाता है क्यों तो गर्मी के दिनों में दर्वाजे और खिर्क्यों नेश्मा ख़चाउं के परत करने के लिए और और कमरे समय निकालने के कारण कमरा थेंडा हो जाता है इस तरह से तरह की तरम बिदें में दर्वाजे एवन खिर्कियों पर भीके जो होते हैं वो खस-खस की पाटी रखा जाता है क्यों यह तेन क्वेशन था ठीक है तो फिर मिलता है अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ तर इस वीडियो में इतना ही रहना जाते हैं